हेलो एवरीवन, मैं Kusum त्रिपाठी आपका अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। कुछ चैप्टर्स हैं जो class 8th के हैं, तो आज से हम लोग उनको भी शुरू कर रहे हैं। मैं एक एक चैप्टर को चैप-, पूरा लाइन टू लाइन एक्सप्लेन करूँगी आपके लिए। तो जिन भी बच्चों का जो है इस लॉकडाउन के कारण छूट गया है या उनके पास अभी बुक अवेलेबल नहीं है, तो वो इसको देख के अपने कोर्स को कवर कर लेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं। चैप्टर का नेम है Finding my way. स्टार्टिंग से देखिएगा, हम लोग वन टू वन लाइन चलेंगे। Gond art is a form of tribal painting common in central India. जो गोंड आर्ट है ये एक प्रकार की आर्ट है जो सेंट्रल इंडिया में बहुत ही फेमस है और ये बहुत ही जो है फेमस है। और एक ये ट्राइबल पेंटिंग है। ट्राइबल पेंटिंग का मतलब होता है जो आदिवासी होते हैं उन लोग जो पेंटिंग करते हैं उसको गोंड आर्ट कहते हैं। And it was made popular by Jangarh Singh. और ये जो गोंड आर्ट है इसको ऑल ओवर वर्ल्ड में, ऑल ओवर इंडिया में जिसने फेमस किया उसका नाम है Jangarh Singh. Jangarh nephew Venkat Raman Singh Shyam is also a famous Gond artist. Jangarh Singh के जो नेफ्यू यानी भतीजे वेंकट रमन सिंह श्याम, जो कि एक फेमस गोंड आर्टिस्ट खुद भी हैं, उन्होंने अपनी जो है इस बायोग्राफी में अपनी बातों को कवर किया है, अपनी लाइफ को जो है डिटेल में बताया है कि वो किस प्रकार से जो है गोंड आर्ट की ओर अट्रैक्ट हुए और कैसे उन्होंने उसको सीखा। इन दिस एक्सट्रैक्ट, एक्सट्रैक्ट का मतलब होता है पीस ऑफ वर्क, ये जो पीस ऑफ राइटिंग, ये जो है उस आप, ये जो आपके सामने जो चैप्टर लिखा हुआ है ये उस ऑटोबायोग्राफी का केवल एक पार्ट है। ठीक है, तो in this extract from his autobiography Finding my Way co written with S Anand, इसको, इस ऑटोबायोग्राफी को जो है वेंकट रमन सिंह श्याम और उनके साथ ही एक जो है को राइटर एस आनंद है, उन लोगों ने मिलके लिखा। Venkat Shyam talks about his early influences. Venkat Shyam इस चैप्टर में अपने अर्ली इन्फ्लुएंसेस, वो गोंड आर्ट से किस प्रकार से प्रभावित हुए उसके बारे में बात करते हैं, किस प्रकार से वो उसकी ओर अट्रैक्ट हुए, कैसे उन्होंने सीखना शुरू किया, ये सारी बातें वो इस चैप्टर में कवर करते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं। देखिए, I did not learn from school and books, मैंने स्कूल और बुक्स से नहीं सीखा। I fished in the river Helon, मैं रिवर हेलोन में फिशिंग, फिशिंग समझते हैं आप, मछली पकड़ा करता था। स्टोल कॉर्न कॉप्स, कॉर्न कॉप्स का मतलब होता है भुट्टा, मेज, उसको चुराया करता था। लर्न टू प्लाउ, मैं खेती करने की कोशिश करता था, हल चलाने की कोशिश करता था।
heard the bana बाना सुना करता था। बाना क्या है? A three string violin. Violin जो है, जो देहात में, जो गाँव में, जो ट्राइबल एरिया में, जो गाने के लिए एक जो ट्रेडिशनल जो इंस्ट्रूमेंट है उसको कहते हैं। तो मैं उसको सुना करता था। Fishing brings back memories of a story. तो जब मैं फिशिंग की चर्चा करता हूँ तो मुझे कुछ चीज़ें जो है अपनी मेमोरीज में पिछली बातें याद आती हैं। वो है आ, उस क्या चीज़ मुझे याद आता है? My grandfather Prasadi Lal Uke. मेरे grandfather Prasadi Lal Uke who bestowed on me my long winded name. मुझे मेरा ये जो लंबा चौड़ा नेम है, कौन सा नेम है उनका? वेंकट रमन सिंह श्याम। ये मुझे नाम किसने दिया था? ये नाम मुझे मेरे दादाजी ने दिया था और मेरे दादाजी का नाम था Prasadi Lal Uke, who bestowed on me my long winded name told me. उन्होंने मुझे ये कहानी सुनाई जिन्होंने मुझे ये लंबा चौड़ा नेम दिया था। धोबी, धोबी आप जानते हो, washerman who does his washing in the river, जो रिवर में वॉशिंग किया करता था, कपड़े धुला करता था। Also feeds the fish every day, और डेली जो है कपड़े धुलने के साथ साथ वो एक काम और किया करता था, फिश जो मछलियाँ जो नदी में रहती हैं उनको डेली वो दाना डाला करता था, उनको फीड किया करता था, खिलाया करता था, कुछ कुछ डालता था। One day a fish which seeks to repay, एक दिन एक मछली वो जो वॉशरमैन था जो रिवर में कपड़े धुला करता था और जो फिशेस थी उनको फीड करता था, एक मछली जो डेली फीड होती थी, डेली उसके डाले हुए दाने को खाती थी, वो एक दिन सामने आई। क्यों सामने आई? क्योंकि उसने जो भी कुछ उसके लिए किया था, मछली को वो जो दाना डालता था उसके बदले में वो कुछ रिटर्न करना चाहती थी। मतलब वो जो उसका ग्रेटिट्यूड था, जो उसने मछली को लेके, मछलियों को लेके उदारता दिखाई थी, वो उसके बदले में कुछ देना चाहती थी। Tells him about the imminent end of the world. उसने बताया, मछली ने वॉशरमैन को बताया कि बहुत ही जल्दी ये जो संसार है, इमिनेंट का मतलब होता है अबाउट टू हैपन सून, जो चीज़ जल्दी घटना होने वाली होती है, कि ये संसार बहुत ही जल्दी ख़त्म होने वाला है। The man wonders how he can save himself. उस व्यक्ति को आश्चर्य हुआ, वॉशरमैन को, कि वो अपने आप को कैसे जीवित रखे, कैसे बचाए। एंड his loved ones, और अपने अपने जो है लव्ड वंस जिनसे वो प्रेम करता था अपने फैमिली मेंबर से, उनको कैसे सेव किया रे। His sister and a rooster, उसकी फैमिली में कौन कौन थे? उसकी सिस्टर थी और रूस्टर था। रूस्टर का मतलब होता है कॉक, मुर्गा, वो था। The fish suggest that he get into a wooden box. Fish ने सजेस्ट की कि एक वो लकड़ी का बक्सा बनाए which it would ferry to safety, और वो उस लकड़ी के बॉक्स में इन सबको डाल के सेफ हो जाए। यानी वो उस लकड़ी का एक बड़ा सा बॉक्स बनाए और उसमें वो छिप जाए और अपनी सिस्टर को, साथ ही उस रूस्टर को, साथ ही वो जो फिश है उसको भी सेव कर ले। आफ्टर द एपोकैलिप्स, एपोकैलिप्स का मतलब होता है कंप्लीट डिस्ट्रक्शन, द एंड. उसके बाद जो है जब वर्ल्ड का डिस्ट्रक्शन हो जाता है तो God searches life for on earth. जो भगवान है अब जो है इस डिस्ट्रक्शन के बाद वो सोचते हैं कि किस प्रकार से जो है इस पृथ्वी पे, इस वर्ल्ड में लाइफ को फिर से जो है वापस जो है स्टेब्लिश किया जाए, ठीक है। तो वो क्या पाते हैं, ही फाइंड्स द धोबी, उनको एक धोबी मिलता है, उसकी सिस्टर मिलती है, फिश मिलती है और रूस्टर मिलता है। And the world is remade. इस तरह से गॉड को ये सारी चीज़ें मिलती हैं, ये जो चीज़ें बची हुई रहती हैं, और इस तरह से जो संसार है वो फिर से शुरू हो जाता है। It was a child that I had my past encounter with Kabir. वो अब अपने बचपन की बात करता है कि जब वो बच्चा था तो जब वो पहली बार उसने कबीर के बारे में जाना, his simple, कबीर कौन थे? कबीर जो है एक बहुत ही, एक फेमस पोएट रहे हैं फिफ्टींथ सेंचुरी इंडिया में, ठीक है। तो his language was rather similar to the Gondi Hindi mix we spoke and the Karma songs we sang. तो वो ये बताते हैं कि वो कबीर से क्यों इन्फ्लुएंस्ड हुए, क्यों प्रभावित हुए, क्योंकि जो कबीर की जो लैंग्वेज थी, जिस लैंग्वेज में उन्होंने अपनी राइटिंग्स को लिखा था, अपनी पोएम पोइट्रीज को लिखा था, उसमें जो है जिस प्रकार की उन्होंने लैंग्वेज यूज की थी, वो उसको अपनी गोंड और हिंदी की जो मिक्स लैंग्वेज एक निकल के उस एरिया में आती है, उस ट्राइबल एरिया में आती है, वो उसको उससे मिलती जुलती हुई मिली लगी। और जो है उस एरिया में कर्मा, कर्मा सॉन्ग्स बहुत ज़्यादा गाया जाता है, मतलब एक ये ट्राइबल सॉन्ग है। ऑन विंटर मॉर्निंग्स, एक दिन, ऑन विंटर मॉर्निंग्स मतलब एक दिन सुबह सुबह जो है विंटर मॉर्निंग के समय में, मतलब जो जाड़े की सुबह है, a well, a well attired Vasudev would pass through our village. और जो है एक वेल अटायर्ड का मतलब अच्छे खासे मतलब तैयार होके, जैसे भगवान कृष्ण का एक गेटअप होता है, या आपने अगर कभी, यदि आपने कभी रामलीला या कृष्ण लीला देखी है तो आप देखते होंगे कि भगवान कृष्ण का जो अटायर, जो उनका ड्रेसअप रहता है, तो उस गेटअप में एक जो है व्यक्ति जो है सुबह सुबह जो है ठंडी की जो है जो शुरुआत होती थी, ठंडी की जो मॉर्निंग्स होती थी, विंटर मॉर्निंग्स होती थी, उसमें वो जाया करता था। तो जो उसको, जो उसका पिक्चर था, जो उसको देखने पे जो एक सेंस आता था, एक जो कंफर्ट आता था, वो एक ग्रेस, मतलब उसके एक पूरे लुक में एक बड़ा सुंदर सा ग्रेस, डिग्निटी और पीस दिखाई पड़ती थी, बहुत ही वो अच्छा दिखता था। मतलब जो वो आ, बच्चा है उसको वो उस व्यक्ति का जो वासुदेव का अटायर है, जो उसका गेटअप है, वो उसको बड़ा अच्छा लगता था, उससे वो पीस फील करता था। मतलब उसकी जो पूरी की पूरी पर्सनैलिटी थी वो बड़ी डिग्निटी वाली लगती थी, ग्रेसफुल लगती थी, ठीक है। He held a three stringed tambura, उसके हाथ में एक तीन तार वाला तंबूरा रहता था, एक हाथ में तंबूरा रहता था। Cymbals in the other hand, cymbals का मतलब होता है झांझ, आप पिक्चर में आसानी से देख सकते हो। ये देखिए, ये तंदूर, ये जो है तंबूरा है और ये जो है झांझ है। झांझ हमारे यहाँ अभी भी कीर्तन जो होते हैं घरों में उसमें यूज़ होता है। He held a three string tambura in one hand, cymbals in the other and a haunting song on his lips. और एक बहुत ही वो जोर जोर से जो है एक ऐसा गाना गाया करता था, एक ऐसा भजन या गीत गाता था जिससे लोग बड़े उत्तेजित हो जाते थे, एक्साइटेड हो जाते थे। मतलब वो लोग उसके उस सॉन्ग को बहुत अधिक पसंद करते थे, झूमने लगते थे। एक अगर अपन सिंपल से वर्ड में यूज़ करें, एक सिंपल सी लाइन यह है कि उसके गाने को सुन के लोग बड़े खुश हो जाते थे। Though I did not understand much, मुझे हालांकि मैं छोटा सा था, मुझे ज़्यादा समझ में नहीं आता था। I was mesmerised by the music, लेकिन मैं उस म्यूजिक को सुन के, वो जो उस तानपुरे से निकलती थी और उसका जो वर्ड और जो जिस तरह से वो गाया करता था, मैं बिल्कुल मंत्रमुग्ध हो जाता था, मतलब मैं झूम उठता था। Just like I was entranced by the palash flowers that flaunted their beauty along the Helon river. मतलब ये जो मेरा झूमना या मंत्रमुग्ध होना उसी प्रकार से होता था जिस प्रकार से मैं पलाश के जो फ्लावर्स होते हैं उनकी जो सुंदरता होती है वो हेलोन रिवर के किनारे किनारे जब वो फूलते थे अपने सीजन में। आपको मालूम है कि पलाश एक ऐसा फूल होता है जिसमें कलर होते हैं और पहले के समय में अब जो है पलाश के फूलों से ही लोग होली खेला करते थे। और जिस समय जो है पलाश के फूल जंगल में खिलते हैं तो लोग जो है ऐसा कहते हैं कि जैसे जंगल में आग लग गई है, क्योंकि फूलों का रंग लाल ऑरेंज रहता है, रेड ऑरेंज रहता है, तो ऐसा लगता है जैसे पूरे जंगल में आग लगी हुई है। तो वो इस जो है ब्यूटी को देख के जो बच्चा होता था वो वैसे ही बहुत अधिक मेस्मराइज्ड और इन्फ्लुएंस्ड होता था, सेम मेस्मराइज्ड वो हो जाता था उसके सॉन्ग, वासुदेव के सॉन्ग को सुन के। ठीक है, तो जो पलाश था वो जो है हेलोन रिवर के किनारे किनारे खूब फला करता था, खूब बढ़ता था, खूब जो है पल्लवित होता था, खिलता था। Which was strewn with massive rocks, और वो जो है जो रिवर थी उसके किनारे किनारे जो बड़ी बड़ी चट्टानें थी उनके आसपास वो खिला रहता था। Perhaps the debris of some prehistoric, और वो जो हेलोन रिवर थी उसके आसपास एक ऐसा ढेर लगा हुआ था वॉल्केनिक ऐश, वॉल्केनिक, वॉल्केनो तो आप जानते हो ज्वालामुखी, इसका मतलब है कि ऐसा लगता है कि जो है प्री हिस्टोरिक हिस्टोरिक टाइम से पहले ही वहाँ पे कभी कोई ज्वालामुखी रहा होगा और आज भी उसका वो ढेर है। प्री हिस्टोरिक का मतलब है कि जब से हिस्ट्री लिखी जा रही है, जब से हमारे पास फैक्ट्स हैं, डेट्स हैं, उसके पहले के टाइम की बात हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पे वो ये कहना चाहता है कि जो चीज़ें हेलोन रिवर के किनारे किनारे पाई गई हैं, जो, आ, जो प्री हिस्टोरिक जो है डेब्रिस मिला है, वो ऐसा लगता है कि बहुत ही पहले का है, प्री हिस्टोरिक टाइम पीरियड का है, और वो उस बच्चे को बहुत अधिक अपनी ओर अट्रैक्ट करता था। There was also the reticent but resolute kahua tree.
पलाश के अलावा जो है वहाँ पे कहुआ ट्री भी जो है पाया जाता था, ठीक है। उसके कहुआ जो ट्री है उसका एक जो है एक कैरेक्टरिस्टिक है, वो ये शाई बट डिटरमाइंड। शाई का मतलब वो शर्मीला लेकिन जो है अपने आप में बुलंद, यानी अपने इरादों पे दृढ़, ठीक है। एक पेड़ है कहुआ, hiding its colour in its buttressed trunk, only when scraped did it yield blood red sap that could be used as dye. और इस पेड़ के चारों ओर बड़े बड़े जो है क्या होते थे, रूट, ये देखिए इसकी स्पेलिंग भी लिखी हुई है यहाँ पे, with large roots on all all its side, मतलब इसके चारों ओर जो है बड़े बड़े रूट्स जो है निकल आते थे पेड़ के चारों तरफ, और जब आप उसके ट्रंक को थोड़ा सा खरोचते तब जो है उसमें से एक ब्लड जो कलर का जो है एक लिक्विड निकलता जिसको यूज लोग डाई के रूप में करते थे। डाई का मतलब होता है कलर करने के लिए यूज करना, किसी कलर कपड़े को कलर करने के लिए जो हम डाई का यूज करते हैं, यहाँ पे उसकी बात हो रही है, ठीक है। तो हम ये जो है बात कर रहे हैं कहुआ ट्री की, ये कैरेक्टरिस्टिक, ये कहुआ ट्री का जो है गुण है, क्वालिटी है। तो ये जो है कहुआ ट्री की कैरेक्टरिस्टिक बताने के बाद फिर आगे बताता है, I began drawing on walls. मैंने किस प्रकार से जो है वॉल्स पे जो है ड्राइंग करना शुरू किया। I began drawing on walls, paper, floors, on whatever surface I could find as a child. मैंने जो है ड्राइंग करना शुरू किया वॉल्स पे, दीवारों पे, पेपर्स पे, फ्लोर्स, ज़मीन पे, फर्श पे, या जो भी सरफेस मुझे मिलता था जब मैं छोटा था, मैंने तभी किसी जो भी सरफेस मुझे मिल जाता था मैं उस पर ड्राइंग करना शुरू कर देता था। I had look sorry I would look at newspaper and draw film stars. मैं न्यूज़पेपर्स में देखा करता था और फिल्म स्टार्स की जो पिक्चर्स होती थी, जो फेसेज होता था, उनको ड्रॉ करता था। आई यूज चारकोल. ये सारी पिक्चर्स बनाने के लिए मैं चारकोल यानी लकड़ी का जो कोयला होता है, जली हुई लकड़ी, गांव में खाना बनाने के लिए जो लकड़ी जलाते हैं, उस लकड़ी का जो कोयला, जो लकड़ी वो ठंडी हो जाती है, उस कोयले का यूज करता था। दिस वॉज कंसीडर्ड इनऑस्पिशियस। लेकिन लकड़ी से इस प्रकार का ज़मीन में चित्र बनाना जो है गांव में बड़ा ही अशुभ माना जाता था। My folks believed writing in black increase debts. मेरे गांव वाले ये मानते थे कि कोयले से लिखने से कर्जा बढ़ता है। As you can see I have come to owe a huge debt to black. और अब आप ये देख सकते हो कि मैं वास्तव में उस काले कोयले का कर्जदार हो गया हूँ। इसका मतलब ये है कि उस काले कोयले की प्रैक्टिस ने ही मुझे इतना फेमस कर दिया है। I drew as realistically as I could. मैं बहुत ही रियलिस्टिक वे में जो है ड्राइंग करने की कोशिश करता था, जितना अधिक रियलिस्टिक पिक्चर में ड्रॉ कर सकता था। I was influenced and inspired by a set of pencil drawings.
फिर मुझे जो है ट्रंक में, बक्से में एक pencil box, colour pencil box का डिब्बा मिला, जिससे मैं इंस्पायर्ड हुआ और मैं क्या हुआ, इन्फ्लुएंस हुआ, प्रभावित हुआ और इंस्पायर्ड हुआ। My mother Himalaya Bai told me they were by uncle Jawaharlal. उन्होंने बताया कि वो उनके अंकल जवाहरलाल, मतलब उनके हर ब्रदर जो उसकी माँ थी, उसके, उनके भाई का वो जो बॉक्स था, जो colour box, colour pencil box था, वो उनके भाई का था। मतलब इसके जो है श्याम का, श्याम के मामा का ड्राइंग कलर का वो बॉक्स था। Uncle died at the age of twenty five. जो मेरे मामा थे, अंकल थे, वो ट्वेंटी फाइव की एज में उनकी डेथ हो गई थी। I would never met him, मैं उनसे कभी नहीं मिला। But people think and I believe, लोग सोचते हैं और मैं भी यही मानता हूँ, I am his reincarnation, कि मैं उनका ही पुनर्जन्म हूँ, यानी मैं ही अपने अंकल के रूप में वापस आया हूँ। I am fulfilling his life, उनकी लाइफ की जो इच्छाएँ थी उसे मैं पूरा कर रहा हूँ। Jawaharlal you Uke drew every day objects and scenes with a touching realism. Jawaharlal Uke जो उसके अंकल थे, वो डेली जो है रियलिस्टिक ऑब्जेक्ट्स को जो है बनाया करते थे और ड्रॉ किया करते थे, और उसमें जो है बहुत ही एक रियलिज्म को टच देते थे। रियलिज्म का मतलब है बहुत ही रियलिस्टिक वे में बनाते थे। I looked for these drawings on a visit to Sijhora many years ago, but mother told me they had been lost और destroyed when they pull down our old house to build a new one. और मैंने अपने मामा की बनाई हुई इन सारी चीज़ों को बहुत साल पहले जब मैं सिझोरा गया था तो इनको देखा था, मैंने उनकी पेंटिंग्स को देखा था, लेकिन मेरी माँ ने बताया कि ये सब बाद में जो उनकी बनाई हुई ड्राइंग्स थी वो ख़त्म हो गई जब उनका पुराना घर टूट के उसकी प्लेस पे एक नया घर बना। When father sought to put me in school, जब मेरे पिताजी ने मुझे स्कूल में डालने के लिए सोचा, the principal was not sure I was old enough. Principal का मानना था कि मेरी स्कूल जाने की एज अभी पूरी नहीं हुई है। Age was determined by a child's ability to touch his left ear by taking his right hand over his head. उस समय जो है बच्चा जो है स्कूल जाने के लायक हुआ है या नहीं हुआ है, उस समय उसकी जो है एबिलिटी को चेक करने का एक तरीका था। आप देखिए इसमें एक पिक्चर बनी हुई है, इसमें क्या लिखा हुआ है, age was determined by a child's ability to touch his left ear. वो अपने लेफ्ट ईयर को टच करता था, अपने राइट हैंड को अपने कंधे से पीछे से ले जाके, ठीक है। I understood but I held my ear. मैं समझ गया कि प्रिंसिपल क्या चेक करना चाहते थे, लेकिन मैंने अपना हाथ कान अपने सामने से ले जाके जो है अपने चेस्ट के सामने से, यानी मैंने अपना हाथ अपने चेस्ट के सामने से लेके गया और मैंने दूसरा कान पकड़ लिया। I understood but I held my ear the easy way and the principal laughed. ये देख के कि प्रिंसिपल जो है हंसने लगे कि मैंने कितनी चालाकी से जो है कान पकड़ के उनको दिखा दिया। He saw I was smart, उन्होंने देखा कि मैं स्मार्ट था, बट टू बी सेफ, उन्होंने सब फिर भी जो है डॉक्यूमेंटेशन के रूप में सेफ रहने के लिए उन्होंने मेरी डेट ऑफ बर्थ को चेंज करके सेकेंड दिसंबर 1972 28 अक्टूबर 1970 कर दिया। और इस तरह से मुझे जो है उन्होंने टू इयर्स का कंप्लीट कर दिया। इसका मतलब है कि मैं दो साल पूरा हो चुका था और तीसरे में था, थर्ड ईयर में था और मैं स्कूल जाने के लिए एलिजिबल हो गया था अकॉर्डिंग द डॉक्यूमेंटेशन भी। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ आपको? फिर आगे चलते हैं। When father left me with uncle Jangarh, उसके बाद जब मेरे पिताजी ने मुझे अंकल जनगढ़ के साथ पास छोड़ा, I did not know what was expected of me, मैं समझ ही नहीं पाया वो लोग मुझसे क्या चाहते थे। Jangarh then had two assistant, उस टाइम पे जनगढ़ के पास दो असिस्टेंट थे, Daddi Singh Urvati and Labda Sumer Singh Khushram. Both a few years older than him, वो लोग उनसे कुछ ही उम्र में बड़े थे। Daddi and Labda used to rag my rag me in my early days. Daddi और लाबदा मेरी जो है खूब खिंचाई किया करते थे शुरुआत में। What are your roots, they would ask, वो हमेशा पूछा करते थे कि तुम्हारी जड़ें कहाँ से हैं। I didn't understand the question then but said, मैं नहीं समझ पाता था उसका क्या मतलब है। My roots are with me, मैं हमेशा कहा करता था कि मेरी जड़ें मेरे साथ हैं। Today I find them everywhere my roots, और आज भी मैं जानता हूँ कि मेरे जो रूट्स हैं वो मेरे साथ है। इसका मतलब है कि मैंने, मेरा जो ट्रेडिशन है, मेरा जो कल्चर है वो आज भी मेरे साथ है। Daddi and Labda were happy to fill a painting started by Jangarh with dots और lines in pattern set by the master. Daddi और लाबदा, जनगढ़ सिंह जो पेंटिंग बनाते थे वो उसमें वो डॉट कर देते थे, यानी उसकी आउटलाइनिंग कर देते थे। तो दद्दी और लाबदा उसको फिल करके उसमें और उसकी पेंटिंग करके खुश हो जाया करते थे। When it came to me, लेकिन जब वही पेंटिंग्स मेरे पास आई, I drew patterns that looked like cracked earth, लेकिन जब मैंने उस पर पेंटिंग करना शुरू किया तो ऐसा लगता था जैसे क्रैक्ड अर्थ है। The way earth appears after it soaks up water, और वो एक नज़र में देखने में ऐसा लगता था कि जो, जो अर्थ है वो इस प्रकार से मतलब जो पेंटिंग है वो इस प्रकार से दिखाई देती थी जिस प्रकार से अर्थ होता है उसके ऊपर पानी भर जाता है, पानी के पानी भर जाता है, उसके बाद का जो उसका लुकअप आता है, मेरी जो पेंटिंग्स थी उस प्रकार से दिखती थी। जनगढ़ वॉज इम्प्रेस्ड, और मेरी इस नई टेक्निक, नई स्टाइल को देख के जो जनगढ़ था वो इम्प्रेस्ड हुए। How did Jangarh teach, Jangarh कैसे पढ़ाते थे? I am reminded of the stories Anand told me of how some Hindustani musicians teach. मुझे आनंद ने जो है कुछ स्टोरीज सुनाई थी जिसमें बताया था कि जो हिंदुस्तानी म्यूजिशियंस होते थे वो किस प्रकार से अपने जो प्यूपिल्स होते थे, शिष्य होते थे, उनको सिखाया करते थे। For years a master would make a disciple do all kinds of household drudgery and teach her how to grasp the perfect sa.
और जो वो हिंदुस्तानी म्यूजिशियंस होते थे वो उन बच्चों से केवल अपने घर का काम करवाया करते थे और बहुत ही मतलब उनको एकदम जब पूरा घर का काम एकदम से सिखा देते थे या आप अदर वर्ड्स में कह सकते थे, वो उनको सिखा देते थे how to live. उसके बाद वो उनको सारे गामा पधानी सा का जो पहला वर्ड है सा, उसको सिखाया सिखाया करते थे, जो कि प्राइमल नोट है। If they want to indulge you perhaps गा अनदर नोट, यदि आपको उनसे दूसरा नोट गा, सा के बाद क्या सा रे गा इस प्रकार से चलता है ना, यदि आपको दूसरा नोट सीखना है तो फिर आपको उनके साथ बराबर लगे रहना पड़ता था, उनके कहने के अनुसार चलना पड़ता था, तब वो आपको एक दूसरा नोट सिखाते थे। Then just as the pupil wonders what it is she has really learn. और इस तरीके से सिखाने में जो है, जो प्यूपिल होता था, शिष्य होता था, उसको फिर समझ में आता था कि उसने जो है उसको बताया भी नहीं गया और वो पूरी की पूरी राग को बहुत ही अच्छे से गाने लग गया। इसका मतलब ये है कि वो ये कहना चाहता था कि वो केवल जिस आर्ट को सीखने के लिए आप अपने मास्टर के पास गए हो, वो केवल उसको वही भर नहीं सिखाता था, उसके साथ साथ जो है how to live in the life, उन्हीं के साथ साथ वो अपनी जो है टीचिंग को भी इंडल्ग कर देते थे, मर्ज कर देते थे और अपने शिष्य को सिखा देते थे। When a new boy arrived, the new apprentice had to work the silbatta. जब भी कोई नया व्यक्ति जो है आया करता था तो उसको पहले सिलबट्टे पे काम करना पड़ता था। सिलबट्टा आप लोग सब जानते हो, अपने हम लोगों के घर में एक फ्लैट जो है स्टोन पत्थर होता है जिस पे मसाला यूज किया जाता है। अब तो जो है मिक्सी वगैरह आ गई है, लेकिन पहले सिलबट्टे का ही यूज होता था। A flat grinding stone and pestle and grind about two kilos of masala, red chillies, coriander seeds, cloves, <coughs> sorry, cinnamon, cinnamon, chopped onion, garlic, ginger into a consistent paste. और दो किलो मसाला में क्या क्या रहता था? रेड चिलीज, लाल मिर्ची रहती थी, कोरिएंडर सीड्स रहते थे, धनिया के जो धनिया के जो दाने होते हैं वो रहता था, लौंग रहती थी, दालचीनी रहती थी, ढेर सारी प्याज, लहसुन, अदरक, ये सारी चीज़ें रहती थी और उसको सिलबट्टे पे बहुत ही महीन पीसना रहता था। This was the first lesson, ये पहला लेसन हुआ करता था। मतलब आप अपने गुरु के पास कुछ सीखने के लिए जा रहे हैं तो जनगढ़ सिंह पहले ये काम आपसे करवाया करते थे। Jangarh sat monitoring from a distance, और जनगढ़ थोड़ी दूर पे बैठ के जो है अपने प्यूपिल को, जो नया जो है उनके पास अप्रेंटिस आया, न्यू अप्रेंटिस आया, चेक करते थे कि ये मसाला अच्छा महीन पीस पा रहा है कि नहीं पीस पा रहा है। If you can't grind masala well, how can you hold a brush and paint. और वो कहते थे तुम मसाले को अच्छे महीन तरीके से नहीं पीस सकते तो तुम अपनी इन उंगलियों से ब्रश और पेंट को कैसे पकड़ोगे।
Jangarh showered abuse on those who did not get it right. और जनगढ़ जो है कस, बहुत ही कस के डांटा करता था उन लोगों को जो लोग मसाले को अच्छे महीन तरीके से नहीं पीस पाते थे। Jangarh often broke into song asking me to sing along. Jangarh अक्सर गाना गाया करते थे और मुझसे भी कहते थे साथ साथ गाने के लिए। Are Karma songs, Karma songs जो गोंड इलाके में बहुत ही फेमस है, जो उनका ट्राइबल सॉन्ग है। Asking me to sing along are Karma song. Dadaria folk songs, ये भी एक फोक सॉन्ग्स है, इवन भजन, और हम लोग भजन भी गाते थे। ही प्लेड द फ्लूट, वो बांसुरी बजाते थे, तबला बजाते थे, मंडल अ काइंड ऑफ ड्रम, एक प्रकार का ड्रम है उसे बजाते थे, हारमोनियम भी साथ ही साथ प्ले करते थे। He taught us to live, उन्होंने हमको जीना सिखाया। आर्ट जस्ट केम अलोंग, और जो आर्ट हम उनके पास सीखने गए थे वो इस के साथ साथ हम लोग अपने आप ही सीख गए। इसका मतलब जो हम लोगों से वो घर के काम करवाते थे, जीवन में कैसे जीना है ये सिखाया करते थे, उसके साथ ही साथ जो आर्ट हम उनके पास सीखने गए थे, ड्राइंग पेंटिंग सीखने गए थे, वो भी हम इसी के साथ ही साथ सीखते हुए चले गए, उसको हमको अलग से नहीं सीखना पड़ा। तो थैंक यू सो मच. आपको समझ में आया होगा चैप्टर। आप लोग प्लीज़ कमेंट्स में लिख के भेजें ज़रूर से। Thank you.